नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। आज अपनी पड़ताल में हम खास पेशकश लेकर आए हैं ईरान पर। जी हाँ, उसी ईरान पर जिसने दुनिया की निगाहों को अपनी ओर गड़ाए रखा है। ईरान की महिलाओं ने जो ऐतिहासिक आंदोलन शुरू किया हिजाब के खिलाफ, जहाँ से उन्होंने नारा उछाला आजादी, जीवन और औरत, वह आंदोलन एक ऐतिहासिक मुकाम पर पहुँच चुका है। सरकार को बाध्य होकर मॉरल पुलिस को वापस लेना पड़ा। लेकिन इसके साथ साथ जो हमने देखा कि 16 सितंबर से जो आंदोलन शुरू हुआ, महसा अमीनी जो एक बहादुर महिला, कुर्द महिला, जिन्होंने बगावत फूकी, जिन्होंने कहा कि वह हिजाब नहीं ओढ़ना चाहती, उनकी जब हत्या हुई, उनकी मौत के बाद बड़े पैमाने पर विस्फोट होता है ईरान में। बड़े पैमाने पर महिलाएँ और महिलाओं के साथ ईरानी मर्द खड़े होते हैं, नौजवान सड़कों पर उतरते हैं, सरकार से सवाल मांगते हैं, सवाल दागते हैं और कहते हैं कि हमें आजादी चाहिए, हिजाब से किसी भी तरह की मॉरल पुलिसिंग हमें नहीं चाहिए। यह सब जब हो रहा है, ठीक उसी समय ईरान दूसरी वजहों से भी निशाने पर आता है। दूसरी वजहों से निशाने पर इस तरह से आता है कि फर्जी खबरों का बोलबाला अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में हो जाता है। अब देखिए क्या इत्तेफाक है कि कनाडा के प्राइम मिनिस्टर एक ट्वीट करते हैं और उस ट्वीट में बताया जाता है कि पंद्रह हजार ईरानी प्रोटेस्टर्स को मौत की सजा सुना दी गई। जब पड़ताल होती है, फैक्ट चेक होता है, प्राइम मिनिस्टर को यह ट्वीट डिलीट करना पड़ता है क्योंकि यह तथ्य सही नहीं। यानी ईरान, ईरान की सरकार अनेक वजहों से निशाने पर है, फर्जी खबरों का बोलबाला है। आखिर ईरान इतनी बड़ी किरकिरी क्यों है? आखिर ईरान में जो महिलाओं के अपने हक, अपने शरीर पर अपने हक की जो मांग है, उसे दूसरे ढंग से लोग क्यों देख रहे हैं, क्यों दिखाया जा रहा है? इस पर है हमारी आज की पड़ताल। आइए देखते हैं जमीन पर क्या चल रहा है और इस आंदोलन की आड़ में किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के निहित स्वार्थ खेल खेल रहे हैं। प्रबीर, एक चीज बताइए कि ईरान में जो दिखाई दे रहा है कि ईरान की महिलाओं का जो संघर्ष शुरू हुआ, खास तौर से 16 सितंबर के बाद से, उसने एक तरह से कुछ हद तक जीत हासिल की है। जिस तरह से मॉरल पुलिसिंग का सवाल था, जिस तरह से हिजाब का सवाल था, ये जो जीत है इसे किस तरह से देखा जाए आज की तारीख में?
इस पे दो पहलू है इसकी। एक तो है कि ईरान की महिलाओं की संघर्ष, हिजाब पहनना ना पहनना, ये जो है पुरानी है और ये लगातार इसके खिलाफ इनकी छोटे मोटे रोज़मर्रे की भी प्रोटेस्ट हुआ करता था कि कितना दूर तक पहनेंगे, कितना बाल ढकेंगे, ढकेंगे, ये लगातार उनकी चलती थी।
यहाँ तक ढकेंगे, यहाँ तक ढकेंगे।
और ये खींचातानी जो उनकी मॉरल पुलिस जो कहते हैं उनके साथ ये लगातार होती थी। कब बढ़ती थी कब घटती थी वो भी डिपेंड करता कौन सी सरकार ईरान में है, कौन सा पक्ष ज़्यादा कट्टरपंथी या कम कट्टरपंथी पक्ष सरकार में है, उस पर भी डिपेंड करता था। तो ये एक बड़ी लंबी संघर्ष इनकी जो कहते थे मॉरल पुलिस जिसको कहा जा रहा है उस पुलिस से है। अब ये देखिए, ये चीज़ सऊदी अरेबिया में भी है, ये चीज़ गल्फ स्टेट्स में भी है, पर वहाँ पर जो कह ग्लोबल मीडिया कहेंगे उनकी टिप्पणी बहुत बहुत नाजुक होती है, बहुत कम होती है। ईरान में हमेशा उनकी बड़ा स्नेह है, उनकी बड़ा प्यार इन पर जगता है, तो वो पॉलिटिकल है।
मतलब हर समय ईरान उनके फोकस पॉइंट में रहता है। और मुझे लगता है कि ईरान की महिलाओं का भी जो प्रोटेस्ट हुआ सोलह सितंबर महसा अमीनी जो कुर्द नौजवान लड़की थी उनकी मौत के बाद तो वो दूसरे ढंग से एक उसने दूसरा डायमेंशन भी अख्तियार किया।
हाँ, इस पे दोनों डायमेंशन था। मैं पहले औरतों के डायमेंशन देखता देखना चाहता हूँ कि इसमें और लोग कैसे शिरकत करके इसको दूसरे दिशा में ले जा रहे थे, उसके बाद में उसमें आऊँगा। पर औरतों की ये संघर्ष बहुत पुरानी है, बहुत डीप रूटेड है और ईरानी जो समाज है इस तरह के पिछड़ापन चाहता नहीं है, ये बहुत दिन से साबित है। सही है कि इसमें भी शक्तियां हैं जो चाहती है, ऐसा नहीं कि इस इन चीज़ों पे कोई अमल नहीं है, कोई समर्थन नहीं है, ऐसा भी नहीं है। पर एक बहुत बड़ा सेक्शन खास तौर से औरतों पे इसको भी इसका विरोध करता था हर, हर बहुत सारे तरीकों से। तो ये तो इसीलिए मैं कहूँगा कि पुरानी जो ईरानी औरतों की संघर्ष है इस चीज़ को लेके, ये आज का, कामयाब हुआ है, बहुत बड़ी बात है। ईरान की पब्लिक स्फीयर के लिए औरतों का जगह बढ़ेगी, इस पर कोई दो राय नहीं। हालांकि ईरानी औरतें चाहे प्रोफेशनल्स हों, जज, लॉ से लेकर इंजीनियर से लेकर सॉफ्टवेयर से लेकर डॉक्टरी, सब में बड़े पैमाने पे है। तो ये बहुत पुरानी लड़ाई है।
मतलब आपका कहना है कि ईरान की महिलाएं बहुत लंबे समय से संघर्ष चला रही हैं हिजाब के खिलाफ और अपनी आज़ादी के लिए, क्योंकि यहाँ पर भी आज़ादी का नारा और ज़िंदगी और औरत, यही तीन स्लोगन्स थे जिसने बड़े पैमाने पर लोगों को और नौजवान ताकतों को खास तौर से और मर्दों को भी, मतलब सिर्फ औरतें ही नहीं, ईरान के मर्द भी बड़े पैमाने पर समर्थन में उतरे थे।
पर इस पे एक चीज़ और भी है कि कहीं पर हिजाब के खिलाफ संघर्ष है, कहीं हिजाब पहनने के पहनने के अधिकार पे संघर्ष है। जैसे सिर्फ केरला, तमिलनाडु का कर्नाटका, खासतौर से इस वक्त कर्नाटका में ये है, इस पे हिजाब पे दूसरी लड़ाई चल रही है। फ्रांस में हिजाब उतारने के लिए पुलिस उनकी कानून है कि हिजाब नहीं पहन सकते पब्लिक स्पेस में, तो वहाँ पहनने के लिए संघर्ष है।
हम्म पब्लिक स्पेसेस में।
तो सवाल है कि आज़ादी की सवाल अगर आप देखें तो पहनना ना पहनना दोनों औरत की इच्छा है, इस पे कोई बाहरी ताकत, चाहे सरकार हो और कोई ताकत, उस पर हस्तक्षेप न करे, ये औरतों का डिमांड है।
ये एक औरत की इच्छा है।
मूल डिमांड इसको इस तरह से देखना चाहिए कि उनकी स्वकीय अधिकार है कि वो क्या करे ना करेंगे, उस पर और किसी की बात नहीं थोपनी चाहिए।
जी। जी। नहीं होनी चाहिए। जी जी।
ये सवाल, ये समझ
कोई सत्ता ना निर्धारित करे कि किसी औरत को क्या पहनना है और क्या नहीं पहनना है।
क्या खाना है, क्या पहनना है, बहुत सारी चीज़ें इसमें आती है जिसको हम सांस्कृतिक चीज़ कहेंगे, कल्चरल जो स्फीयर है, इसमें कितना दूर तक आज़ादी है।
जी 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 जी। जी जी।
जो कहते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो है हमारी आज़ादी उतनी दूर तक होनी चाहिए, आपकी आज़ादी उतनी दूर तक होनी चाहिए जहाँ मेरा नाक है, हमारे नाक के अंदर उसके जो है उसमें मत आइए, उसमें दखल नहीं होना चाहिए।
हम्म। उसमें दखल नहीं होना चाहिए।
तो ये जो कल पब्लिक स्फीयर है उस पर हम क्या करें, ये सरकार या और कोई ताकत निर्धारित न करे। लड़ाई इस चीज की है।
जी जी। ईरान की बात हम कर रहे हैं और ईरान में जो आंदोलन की बात है और जो कुछ नक्शे हम चर्चा करना चाहते हैं कि किस तरह से जो आंदोलन है, किस तरह से जो ईरान का नक्शा है, कुर्द का जो पूरा इलाका है, बाकी जो सारे आंदोलन हैं, इनका जो रिश्ता है ईरान की जियोपॉलिटिक्स से, उसे कैसे देखा जाए? क्योंकि अक्सर सिर्फ़ एक आंदोलन फोकस में रहता है और उस आंदोलन को देखने के लिए और दिखाने के लिए बहुत बड़ी ताकतें रहती हैं, लेकिन ईरान की बाकी राजनीति पे किस तरह से हस्तक्षेप है और खासतौर से अमेरिका की जो निगाह बनी हुई है, उसकी आँख की किरकिरी है ईरान, उस पर भी थोड़ी सी बात करनी मुझे लगता है आज के दौर में बहुत जरूरी है।
ये बड़ा अच्छा सवाल आपने किया, क्योंकि जो चीज़ छुप जा रही है, ख़ास तौर से क्योंकि एग्जीक्यूशंस की बात आ रही है, कुछ लोगों को एग्जीक्यूट किया गया है, दो का एग्जीक्यूशन हुआ है, हालांकि वहाँ की जो का, जो क्या कहे कि लीगल कार्रवाई है उससे हुई है, उसको कितना सही मानते हैं गलत मानते हैं।
मतलब अभी जो खबरें आई हैं अल जजीरा और बाकी जगह, उन्होंने कहा कि पांच ईरान की जो
दो कहाँ
تخریب اموال عمومی.
जुडिशरी है उसने पांच लोगों के एग्जीक्यूशन की बात की है, जिसमें दो को शायद
حتی برخی نمادهای ملی هم
दो एग्जीक्यूट हुआ है और तीन अभी भी कार्रवाई चल रही है।
फांसी हो गई, बाकी है। जी जी।
सवाल ये है कि ईरान की जुडिशियरी को हम किस मकसद से देखें अलग बात है, पर जो जो एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट हुआ है उसके बारे में कहते हैं कि वीडियो पिक्चर से लेकर हर चीज़ पब्लिक था, किस तरह से सिक्योरिटी फोर्सेस यहाँ कुछ सिक्योरिटी फोर्सेस को इन्होंने मारा था। तो मैं इस केसेस को अलग करता हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेस भी इस प्रोटेस्ट में मरे हैं और प्रोटेस्टर्स भी बड़े मरे हैं। कितने मरे हैं उनकी संख्या आपने कहा कि उसमें एक आइडियोलॉजिकल नक्श चश्मा होता है तो ये कहते हैं कि इतना मरा है सैकड़ों मरा है, ये कहते नहीं इतने मरे हैं। तो मैं उसमें नहीं जाना चाहता पर अगर पिक्चर देखें प्रोटेस्ट की जो मैप्स में हमारी है तो देखेंगे इन इलाकों, किन इलाकों में प्रोटेस्ट ज़्यादा हुए हैं, देखेंगे कि कुर्दिश इलाका जो ईरान का है उसमें प्रोटेस्ट ज़्यादा हुए हैं और उसमें वायलेंट प्रोटेस्ट भी हुए हैं।
जी। जी।
आपका बलूचिस्तान से जो लगा हुआ, पाकिस्तान के बलूचिस्तान, वहाँ पर एक बलूच प्रोविंस है, उनमें जो लगा हुआ इलाका है वहाँ पर भी प्रोटेस्ट हुए हैं, पुलिस स्टेशन वगैरह पर हमला हुए हैं।
प्रोविंस हमला किया गया है। हम्म।
तो यहाँ पर इन दोनों जगहों पे, बलूचिस्तान के जो नक्शा आपको दिख रहा है वहाँ पर, और जो कुर्दिश इलाका है जो इससे मिला हुआ, इराक से मिला हुआ है, इन जगहों पर बड़े पैमाने पर प्रोटेस्ट हुआ है जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस पर बड़े अटैक्स भी हुए हैं। यहाँ पर पुरानी इंसर्जेंसी कहिए, पुरानी ताकतें हैं जो ईरान को सरकार को नहीं चाहता।
मतलब मौजूदा हुकूमत को नहीं चाहते हैं।
मौजूदा हुकूमत को और अलगाववादी ताकत भी है ये। इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट ताकत बलूचिस्तान इलाकों में इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट ताकत भी है। तो अलग अलग फोर्सेस प्ले करते हैं जो हर देश में है। कोई बड़ा देश होगा उसमें इन तरह, इस तरह के फोर्सेस प्ले करता है, रहता है, हम मान के चलते हैं। कोई ऐसा देश शायद ही होगा, ख़ास तौर से एशिया और अफ्रीका में, लैटिन अमेरिका में, जहाँ पर अलगाववादी शक्तियाँ नहीं है, क्योंकि ये कॉलोनियल रेखाएँ जो बनाई गई थी, मिडिल ईस्ट में फ्रांस और इंग्लैंड में बैठ के बनाया था, यूरोप ने बैठ के अफ्रीका के बारे में बनाया था, तो उस उन चीज़ों को अगर देखें तो वो सेसेशनिस्ट फोर्सेस या सेसेशनिस्ट या कहिए कि अलगाववादी डिमांड लेके बहुत सारे ताकतें हमारे यहाँ भी है, दूसरे जगहों पर भी है।
जी।
सवाल है कि यहाँ पर अगर देखें तो कुर्दिश सवाल जो है बहुत बड़ा सवाल, चाहे ईरान में हो, चाहे इराक में हो, चाहे सीरिया में हो, चाहे टर्की में है, ये इन इलाकों में कुर्द काफ़ी संख्या में है और उनका बहुसंख्यक इलाके इन लगवा इलाका इन जगहों पे है, पर कुर्दिश राष्ट्र नहीं बना और आज बनने का लगता नहीं संभावना है।
जी।
तो यहाँ पर अगर देखें ईरान में दो अलग अलग कुर्दिश धाराएँ मौजूद है जो इस संघर्ष में है। एक तो पूरा अमेरिका परस्त धारा है जो इराक का नॉर्दर्न पार्ट में है, वो अमेरिका का पूरा कब्जे में है, और टर्किश के टर्क तुर्की के खिलाफ जो पीकेके है उनका भी एक फोर्स ईरान में है।
तुर्की जी। हम्म।
वो हालांकि वामपंथी अपने आप को घोषित करते हैं, पर इस वक्त जो है सीरिया, टर्की इन जगहों पे वो अमेरिका के साथ है, खासतौर से सीरिया में। तो एक बड़ा कॉम्प्लेक्स पिक्चर यहाँ पर है, पर कुर्दिश फोर्सेस ईरान में भी है, और ये खास तौर से अमेरिका परस्त जो धारा है, जो बजरानी क्लैन के नाम से कहा जाता है इराक में, उनकी काफ़ी यहाँ पर पहुँच भी है और लगता है कि यहाँ पर अलगाववादी ताकतों को भी संघर्ष रही है इसकी आड़ में। तो इसीलिए ये जो हिंसा की बात हो रही है, जो ईरान कर रहा है, अटैक्स हुए हैं हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस पे, इसीलिए ये बातें आती है क्योंकि पुरानी सेसेशनिस्ट ताकत वहाँ मौजूद है। और बलूचिस्तान में भी जो लगवा इलाका है, वहाँ बलूच का जो प्रधान इलाका है, उस पर ईरानियन बड़े सीनियर आर्मी ऑफिसर्स मारे गए हैं पहले, बहुत दिन पहले भी नहीं मारे गए हैं, तो ये भी है।
हाँ, लेकिन इस इस आंदोलन के दौरान नहीं, सोलह के बाद नहीं।
नहीं नहीं, पर इन इलाकों में भी पुलिस स्टेशन पे हमला हुआ है। तो ये भी इराक, ईरान कह रहा है कि हमारे पुलिस स्टेशन पे यहाँ यहाँ पर हमला हुआ है, कुछ उनके इलाके ऐसे हैं कि बलूच इलाके में हमला हुआ है। तो ये इसको देखते हुए प्रोटेस्ट के आड़ में और भी चीज़ें जो और भी राजनीति है उसके भी उभार हो रही थी, वो भी हमको देखना पड़ेगा, जिसके पीछे आम ईरानी समर्थन नहीं है।
जी। हम्म, क्योंकि शायद इसीलिए बार बार जो ईरान की सरकार है वो राष्ट्रवाद या नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं। अभी मैं देख रही थी कि पूरी की पूरी अपील जब ये मॉरल पुलिसिंग वाला स्टेप वापस लिया, उसके बाद उन्होंने देश की बात की, वो बाहरी ताकतों के बारे में काफी बात कर रहे हैं, सीधे सीधे अमेरिका की बात करें ना करें, लेकिन बहुत बड़े पैमाने पे अलग अलग चीजें चल रही हैं। जो पत्र जारी हुआ कि जो पार्लियामेंटेरियंस के नाम पर पत्र जारी हुआ, बाद में पता चला ये फेक है, क्योंकि इसमें कई ऐसे लोगों के साइन हैं जो इस समय पार्लियामेंटेरियंस नहीं हैं, ईरान के संसद में नहीं है। तो ये सारे जो गेम्स हैं ये अपने आप में बता रहे हैं कि बहुत वेस्टेड इंटरेस्ट हैं ईरान को लगातार निशाने पे बनाए रखने में, और जो मूवमेंट महिलाओं का चला है उस बहाने कई स्कोर सेटल करने के लिए।
देखिए, ईरान क्यों निशाने पे है ये भी समझने की ज़रूरत है। एक तो है उसकी गलती ये है कि वो तेल के भंडार पे बसा हुआ है, ठीक है ना। जो कहते हैं ना कि मैं उसका जिक्र और एक दिन भी कर रहा था कि our oil is under their sand, तो वो वाला हिसाब यहाँ भी है, अमेरिका के जो जहन में है, जो जहन में है, दिमाग में बैठा रहता है।
sand, हम्म, जो अमेरिका कहता है, थिंक टैंक, हाँ, दिमाग में बैठा रहता है,
तो ये वेस्ट एशिया की तेल को कंट्रोल करने की राजनीति बहुत पुरानी है। मुसद्देक जिसको हम कह सकते हैं कि नेहरू जैसे फिगर अगर हिंदुस्तान में है तो मुसद्देक ईरान के लिए हुई था। वहाँ पर बहुत पुरानी जो सवाल है कि तेल के लेकर मुसद्देक ने उसको नेशनलाइज कर लिया तो राष्ट्रीयकरण करता, डच और ब्रिटिश उस कंपनी को ओनरशिप पे था, अमेरिका के सहारे ये हुआ और वही उस तेल कंपनी को आज ब्रिटिश पेट्रोलियम के नाम से जाना जाता है।
उसका राष्ट्रीयकरण किया।
तो ये जब नेशनलाइज किया तो मुसद्देक को गिरा के शाह ईरान, वो करीब 22-23 साल की बहुत नौजवान ही था, कोई दिमाग तो था नहीं, और उसके, उससे भी कम उम्र का होगा। वो सीआईए और अमेरिकन टैंक के सा, साथ लेके वहाँ पर उसको फिर सत्ता सौंप दी कि वही सर्वे सर्वा होगा ईरान की।
उनके सत्ता सौंप दी गई।
और वो इसीलिए हर राजनीतिक ताकतों को तो क्रश किया, खासतौर से लेफ़्ट को। हम बड़ी ताकतवर कम्युनिस्ट पार्टी थी, तुदे कम्युनिस्ट पार्टी, उसको पूरी तरह से विध्वस्त कर दिया। पर उस वक्त इस्लामी ताकतों को उस तरह से विध्वस्त नहीं किया। सोच के इनको रहने दे, अपना मस्जिद में कुछ करेंगे, पर हमारे लिए कोई खतरा नहीं, गलती हुई, उन्होंने गिरा दिया। और इसीलिए क्योंकि शाह को गिराया, जो कि अमेरिका का पूरी तरह से दोस्त था इस इलाके में, सबसे अच्छा करीबी दोस्त था सऊदी अरेबिया के साथ, तो वो उसने अमेरिका उसको अभी माफ़ नहीं किया, ख़ास तौर से क्योंकि उन्होंने उसके एम्बेसी को कब्जा करके उनके लोगों को काफ़ी क्या कहेंगे परेशान किया, जो अंतर्राष्ट्रीय तौर तरीके से बिल्कुल बाहर था, ये किया। तो ईरान उनके निशाने में बहुत दशकों से है कि कैसे इसको कंटेन करे, कमज़ोर करे, कैसे इसको गिराए। और इसीलिए ईरान के खिलाफ जो ऑयल सैंक्शंस है, ईरान सैंक्शंस के अधीन है सेवेंटी नाइन से, चालीस साल सैंक्शंस है, सैंक्शन उनकी पूरी पै, जो पैसा जो अमेरिकन बैंक्स थे उसको कब्जा कर लिया, उस पर इंटरनेशनल केस हुआ, वो रिजॉल्व होने जा रहा था।
79 से ईरान पर तमाम सैंक्शंस चल रहे हैं।
ईरान की जो समझौता अमेरिका और दूसरे देशों से हुआ है न्यूक्लियर वेपन्स को लेके, जो समझौता हुआ था उस पर उनको कुछ पैसे वापस दिया था और कुछ पैसे और वापस देना था, नॉर्मलाइज होना था।
हम्म।
ईरान न्यूक्लियर डील के नाम से जो पहचाना जाता है, ट्रंप ने उसको तो ठुकरा दिया और वो भी अभी भी वापस आने का संभावना खास ब्राइट नहीं है, नज़र नहीं आ रहा है इस वक्त।
जी। ठुकरा दिया था। जी।
तो ये बहुत दिन से ईरान उनके निशाने में है, पर अमेरिका इस वक्त वेस्ट एशिया में कमज़ोर भी हो रहा है। तो इसीलिए जो पहले की ताकत थी, एक इशारे में सरकार गिराई जाती थी, चाहे सीरिया हो, चाहे ईरान हो, चाहे इराक हो, वो इस वक्त नहीं है, उस स्थिति में नहीं है। तो इस पे क्या, किस दिशा में वेस्ट एशिया जाएगा, ये देखने की बात है। और ये ज़रूर बात है कि जनवाद की ताकत भी इन जगहों से बढ़ेगा, और जब वो अमेरिका और जनवाद की टकराव नहीं, अंदरूनी टकराव भी जब होगा, तो अमेरिका क्या प्ले करेगा, दूसरे शक्तियाँ क्या प्ले करेगा, देखने की बात है।
जी।
पर कॉम्प्लेक्स क्या कहेंगे, रणभूमि है।
मतलब स्थितियाँ स्थितियाँ बिल्कुल ऐसी नहीं है जैसी दिखाई देती हैं कि सीधे सीधे लड़ाई है और सीधे सीधे काम चल रहा है। बहुत निहित हर हित इसमें सधे हुए हैं और शायद इसीलिए ईरान इतने लंबे समय तक सस्टेन भी कर पाया। लेकिन एक अभी भी बड़ा सवाल बना हुआ है कि जो आंदोलन है, ये जो स्वरूप है, इस स्वरूप को कितना एडजस्ट ईरान की सरकार कर पाएगी, क्योंकि अंततः ये उस
देख देखिए, कट्टर सरकार जो है अमेरिका के वजह से ही आया, क्योंकि ईरान कुछ हद तक नरमी की दिशा में जा रहा था अंदरूनी, जिसको कहते हैं मोर लिबरल फोर्सेस ताकत में थे, जब उनकी पूरी बदनामी इसमें हो गई कि अमेरिका के साथ जो समझौता किया, ट्रंप ने आके ठुकरा दिया था। तो इस वजह से ज़्यादा कट्टरपंथी फिर आए, कह के अमेरिका के साथ कोई समझौता करना बेकार है। तो इसीलिए हम अपने रास्ते पे चले, ये जो लड़ाई है तो ये उस उस दिशा में ली।
तो मुझे लगता है कि एक अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति की जब हम चर्चा करें तो इस बात का ज़िक्र ज़रूर करना चाहिए और बार बार करना चाहिए कि जो इस तरह का कट्टरपंथ है, जब हम अफ़गानिस्तान की बात करते हैं तो अक्सर भूल जाते हैं कि तालिबान और इन ताकतों को किसने बढ़ाया, ईरान का हश्र अभी है, इराक का हश्र किसने किया। तो अमेरिका के जो वेस्टेड इंटरेस्ट हैं इन पूरे वेस्ट एशिया में और ख़ास तौर से तीन चार मुल्कों की बर्बादी में जो उसका बहुत अहम रोल है, उस पर चर्चा सिरे से गायब हो जाती है और बस ब्लैक एंड व्हाइट या ग्रे एरिया खत्म हो जाता है चर्चा में। तो
सही बात है, और ये जो पुरानी किसिंजर का कहना था कि अमेरिका का दोस्त होना, दुश्मन होना खतरनाक है, उससे एक ही चीज़ ज़्यादा खतरनाक है, अमेरिका का दोस्त होना। ये किसिंजर का कहना है, हमारे नहीं।
जी। <laughs> तो चलिए देखते हैं कि आगे ईरान किस दिशा में बढ़ता है और ये जो आंदोलन है, पॉपुलर अनरेस्ट है, इसे कैसे यहाँ की सरकार हैंडल करती है। शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में जो दिखता है उसके पीछे की कहानी अपने आप में बहुत दिलचस्प होती है। ईरान इसका जीता जागता उदाहरण है। महिलाओं के आंदोलन के साथ हम सब हैं, चाहे ईरान हो, चाहे भारत हो, चाहे सऊदी हो, हर जगह पूरी दुनिया में औरत को अपने शरीर पर हक होना ही चाहिए, हक है। इसे किसी भी सत्ता के द्वारा बाहर से निर्देशित नहीं किया जा सकता। लेकिन इस बहाने जिस तरह से ईरान को एक अलग ढंग से पेश किया जा रहा है, उसके खिलाफ राजनीति हो रही है, इस पर भी चर्चा, इसकी पड़ताल बेहद जरूरी हो जाती है। लिहाजा आपसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की और NewsClick. शुक्रिया।